जिन लोगों को बिलना चाहिए था जो गरीब है उनको नहीं बिलना ये पुने लिखे लोग है ये अच्छे पैसे वाले लोग है उनको रिजर्वेशन नहीं बिल रहा है इसलिए हमारा उनसे कुछ लेना देना नहीं है क्योंकि पावा साहब में रिजर्वेशन का प्रॉविजन किया उसमें इस बात को रख़ा कि रोजी रोटी का मात्यम नहीं है साथ यह रोजी रोडी का मात्यम नहों कि पृतिनी दिटुका मतलब क्या है यह पहुंचों के अपने समाज के आबाज उखेंगा यह ऐगा सब्सक्राइब करेंगे लेकिन ऐसा देखने में आरा है कि हम में ज्यादतर साथ के अकिठिकत कामों में उलजितों कबने है इसके लिए हमें अपना फूरा जीवन लगा यहाँ पर मैं बाबा साहब की उस बात को या बाबा साहब के जो अनुपव है उसको शेयर करना चाहूंगा साथियो लेकिन बाबा साहब भारत में क्या मैं समस्ताओं के दुनिया के सबसे अधिक पड़े लेके लोगों से एक रखती थे उन्होंने पूरी दुनिया में आपके विचार को आपकी समस्या को प्रचारित प्रशारित किया लेकिन उस सारी गफलत में उस सारे सारी लगाई में बाबा साहब अपने परिवार का ध्यान नहीं रख पाए उनके कम से कम चार बच्चे गरीबी मुफलिसी में इस समाज के का अगर वो भी चाहते जैसे 1923 में ही उनको जज का ओफर मिला था 1919 में वो प्रॉफिसर बन गए थे और आप जानते हैं कि बैरिस्टर लॉट थे वो ग्रेजले इन से आई हुए थे उस समाज के पैरों में पढ़ी हुगी जंजीरों को समात करोंगाror और उस पृक्रिया में उन्होंने अपने चार बच्चो को भी खो दिया, अपने वाईफ को भी खो दिया अपने परिवार के लिए अपनी सिक्षा का इस्तमाल करते अपनी विद्वता का इस्तमाल करते तो फिर साथ ही हम कहा होते फिर हम साइद वही होते जहां पे ब्रामेनवादी विवस्था ने हमें रखा है अपने पैर के नीची रखा है, मरे हुए जानवरों को खाने के लिए मदूर किया, हमारे उपर कितने अत्याचार किये, इसलिए कही न कहीं ये social responsibility हमारी बनती है, कहीं न कहीं हमारी एक सामाजिक दाहितु बनता है, कि जिस community का representation करने के लिए हम different institutions में आये हैं, उस जिम्मेदारी को निभाए, उस ज बाबा साहब के लिए आज समाज मरने और मारने के लिए क्यों तयार है, अगर उनकी एक प्रतिमा का भी कहीं पे अनाधर होता है, तो समाज के सैंकड़ों लागों लोग देश दुनिया के अंदर विद्रो कर देते हैं, वहाँ पे तुरंध प्रसासन को घंडे दो घंडे म नहीं और अच्छी प्रतिमा लगाने के लिए मजबूर होना पड़ता है, क्यों? क्योंकि बाबा साहब ने अपने चार बच्चे जरूर खोए, लेकिन मा रमाई ने जो बात कही थी, जब वो लंदन जा रहे थे, कि कोई बात नहीं है, हमारे चार बच्चे खोगए, लेकि बाबा साहब के लाखो करोडो बच्चे पूरी दुनिया में उनकी विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं, और आप सब भी, हम सब भी बाबा साहब के ही बच्चे हैं, जोतिवा फूले सावित्री भाई के ही बच्चे हैं, जिनोंने इस आंदोलन में अपना खूर पसीना साथि जोतिवा फूले और सावित्री भाई फूले ने इस देश के अंदर सिक्षा के आंदोलन की सुरुवात उस समय पे की, जब हमारी हालत बहुत जाला खराब थी, बाकी बाते तो बहुत सारे आप सारे लोग जानते होगे, मैं एक वाकिया शेयर करना चाहता हूं साथी आप जब जोतिवा फूले और सावित्री भाई फूले के यहां पे कोई सम्तान उत्पन नहीं हो रही थी, तो उनके पिता गोविंद फूले साहब जो है, उन्होंने जोतिवा फूले को कहा कि आपको दूसरी शादी कर लेनी चाहिए, दूसरी शादी के लिए दबाव डालने ल होगी, वो ही जिसमें यहां पे एक बड़ा भत्ता से बिस्तमाल किया जाता है, बांच, कि महीं लड़की बांच है, बहु बांच है, बच्चे बैदा नहीं हो रहे हैं, इसलिए उनके फादर ने कहा कि बेटा दूसरी शादी कर ले, जो तीवा फूले ने कहा कि ठीक है, आ अगर उनके साथ प्रॉब्लम है, तो फिर मैं दूसरी शादी कर लेता हूँ, अब भी दूसरी हमारी आ जाएगे, आराम से सब रहेंगे, लेकिन, मैडिकल परिक्षण दोनों का होना है, चाहिए मेरा भी मैडिकल परिक्षण होगा, कहीं समस्या मेरे साथ हुई, मतलब जो तो इस देश के अंदर, उनको ख्वाभ में में इस तरह के क्रांतिकारी बिजार नहीं आ सकते, जो जोतिवा फूले और सावित्री भाई भूले, उनिस सु अठारे सो बतिस तेटिस में कह रही थे, जोतिस में कह रही थे, सो उन्होंने फिर ये कहा करा कि हम जिंदिकी पर लफड़े में नहीं पढ़ेंगे, जो उनके फादर थे, वो अपने कान पकड़ लेगे, कि फिर पाम करते बेटा, मैं इस सरक्रम नहीं पढ़ने वाला है, क्योंकि अगर सावित्री भाई भूले का तूसरा पती मेरे गर में आके रहेगा, तो हमारी तो पूरी इस खत्म हो लोगों के जीवन को बिदल दिया, हम यहां तक आज पहुचे हैं, हमारी महिलाई यहां तक पहुची हैं, तो वो उस आंदोलन की उपज हैं, ना कि किसी कॉंग्रेस, बीजेपी या लेफ्ट के नेताव की एहसान की वज़े से यहां पे नहीं पहुचें साथियों, वो यह हो सकता है कि किसी समय विसेश पे पहुचे का ना करके मुकेश का करा दे, मुकेश का ना करके गोविंद का करा दे, गोविंद का ना करके मेरा करा दे, लेकिन इससे जादा कुछ नहीं कर सकते हो, इससे जादा उनके हाथ में कुछ नहीं है, और आज की तारिक में यह भी उ उनकी मानत संताने हैं हम उनकी वजे से पैदा हुए माबापने हमारे जनम जुरूर्द हमें दिया लेकिन हमारे अंदर जो वैचारी कुर्जा पैदा हुई है हमारे अंदर जो ये confidence पैदा हुआ है वो उस आंदोलन की वजे से पैदा हुआ है लेकिन जब आप चलन मंजना करने लगते हैं तो फिर हम कही न कहीं जोती बाफुले सावितरी बाई फूले अपके उस भलीदान को उस त्याग को अब्यूज करते हैं उसको कही न कहीं जो एहम गाली देते हैं और माने वरकासी रामसाब इसके लिए एक सब इस्तमाल किया करते थे कि कहीं न कहीं हम अपने नलाइकी का सबूर देते हैं हमें अपनी जो है नालाइकी को दूर करके, नालाइकी का मतलब यह है कि बाबा साहब और जोतीवाप भूले कि लायक संताने बना है, लायक संताने वो होती है जो अपने माबाप के काम को आगे बलाती है, जो अपने पूर्वजों के काम को आगे बलाती है, इसलिए यह आंद तो वाली विचारधारा की सहारे, फूले अंबेतकर विचारधारा चेतना की सहारे, वहां के छात्रों को, वहां के करमचारियों को, वहां के सिक्षकों को, सेंसिटाइज ना किया हो, वहां पे आपने एजुकेशन का लेविल बढ़ा दिया है, मानवता का लेविल बढ़ा द बटा दिखुनाइब नियुक्त है। कुझाया चमाइशिपलोंति ऐलोक ड़ा सकते हैं लोगों ने सामाजिक धन्स जहेला जिन लोगों उपेशा ज़ेली हैं जिनों के ऊपर अत्याचार अभ्मान हुए हैं तो जो जब इन जनस्ताव में आते हैं तो इन eles भढ़ da इन संस्थाव का भी लोकनत्री करना हो जाता है कहीं न कहीं मनुवादी विवस्था जो की अन्याय अत्याचार के आधारित है समानता पे आधारित है आपके इन विश्वजालों में पहुंचने की वज़े से घबरा गई है तो फिर उनका ब्रामनत्र जिंदा कैसे रहेगा उनका जो है वर्चसु कैसे जिनदा रहेगा इसलिए उन्होंने अब इन संस्थाव में हमें न पहुचने के लिए सलएंत्र किये लेकिन साथियो आप इन सलयंत्रों से घवराने की ज़ूत ने हैं इन्होंने इस सलयंत्र के लेगि लिए सलयंत्र कामयाब नहीं हो सकते हैं गोभिन सिंग जिस बात को कहा करते थे कि सवालाग से एक लडा साथियो आप के अंदर इतनी ताकत है आप में से हर एक व्यक्ति इतने ज़्यादा अपमान अत्याचार और मैं कहूंगा कि जमीन के नीचे से निगल के आया है कि आप सिर्फ खड़े हो जाएं आप सिर्फ खड़े होके अपना नाम बता दे तो उसकी आधी ताकत खतम हो जाती है आप चाहिए स्टाफ रूम की बात करें चाहिए सेमिनार की बात करें या सामान ना है कहीं पे विचार गोस्टी हो रही हो वहां की बात करें जैसे ही आप अपनी बात कहना सुरू करते हैं तो वो कापने लगता है आजकल तो ये देखने में आ रहा है आप सुझीद भाई, आज कल यह देखने में आ रहा है कि जब आप उन्से चर्चा करते हैं, जब आप उन्से तर्ग करते हैं, वो आपस हाज जोड़का लग निकल लेते हैं, वो हाज हो के लग हो जाते हैं, क्योंकि उनका सारा का सारा, जो महल है वो जूट, अंबार, और अ इसी को देखते हैं, और फिर घर जाते हैं, घर जाके फिर सुझीद बनाते हैं, कैसे भाई, सुझीद इतने बढ़िया बात कर रहे हैं, कैसे वो सुझीद भवार जो है, इतनिया बर में घॉम रहे हैं, ऐरो प्लेन में जा रहे हैं, यह जा रहे हैं, उनके पेट में खलब कि आवी है, इस समाज को isो को हमारे खिलाब लगा देते हैं.. के जो डुवाइद रूर कि पॉल सिय उसके तहत फिर वो कही न कही आ हमें परिशां करने का परियास करते हैं.. यह एक गंभीर किसम की प्रिक्रिया वो चला रही थी.. लेकिन इसको खुशिगी बात है कि हमने अपने 2000 साल के संघर्ष से जो संघर्ष का अनुभव है उसका फायदा उठाया और अब हमने उनके प्यादे बनने से इंकार कर दिया इसलिए कही न कही ये चीज अब एक मजबूती के रूप में सामने आ रही है ये बात जो है हमें लगने लगी है कि जैसे जैसे हमारी ताकत बढ़ेगी जैसे जैसे हम लोग आपस में बिलना जुलना बात करना शुरू करेंगे जो ब्रामिरवाद ने 6743 जातियों में आपको तोड़ के रखा था 6743 जातियों में सेडल का स्टर्टाइप्स और ओबीसी की जो ओफिशियल केटिग्रीज है उनकी संख्या 6743 है जो जाति के आदार पे शिकार लोग थे उनको तोड़ के रखा हुआ था अब उन्होंने आपस में भाईचारा बनाना शुरू किया है आपस में उन्होंने बिलना जुलना शुरू किया है तो साथियों जैसे जैसे आपकी रफ्तार बहती जाएगी ऐसे ही ऐसे देश का लोग कंत्री करना होता रहेगा हमारा जो ये संगर्स है, हमने जो ये नारा दिया कि हमारे ये संगर्स जो है सिर्फ कुछ पोजिशन्स को सेव करने का नहीं है बलकि भारत की सिक्षा व्यवस्था को बचाने का है भारत के लोगतंत्र को बचाने का है और इस बात को आगे बढ़ाना है कि हम वास्तों में इस देश की सासन व्यवस्था को लोगतांत्रिक बनाना चाहते हैं और वो व्यक्ति जो 60-70 साल की जो लोग पिछले 70 साल से भारत में यहां के लोगों को दो टाइम का खाना नहीं दे सके हैं क्योंकि उन्होंने 70 साल से सासन किया है और ये खुद कह रहे हैं कि 67% लोग तो दो टाइम का खाना ही नहीं खापाते और खुद इन्हों के जो स्टेटिक्स कह रही है कि 1% लोगों के पास 73% यहां पे रिसोर्सिस हैं दूसी तब यह भी कह रहे हैं कि जो लोगर 61% हैं मतलब जो जनसंख्या में 68% एकनोमिकली वीकर सेक्षन है नीचे से उनके पास सिर्फ एक परसेंट यहां की प्रॉस्पैरिटी या वेल्थ है इसका मतलब यह है कि total absolute disparity है और यह कहीं न कहीं मनवादियों ने जान पूछके कि जिससे के यह बहुचन समाज सिर्फ रोजी रोटी में ही इलजा रहे उसको अपने दिमाग को चलाने का अउसर ना मिले क्योंकि गाउन छोटे कस्बों में आपको कई बार यह सुनने को मिल जाता है अच्छा पेट में दाना पढ़ गया तो दिमाग चलने लगा धिमाग खराब हो गया वास्तों कि वह आपी के लिए है कि आपको हमेशा अपनी रोजी रोटी के लिए संघर्ष करना पले हम सुबह के सुबह खा लिया तो शाम के बारे में चिंता करें शाम को खा लिया सुबह के बारे में चिंता करें और उनके सरयंत्रों के बारे में सोचे ने अपना दिमाग ना चलाए जैसे ही आप अपना दिमाग चलाते है तो मनो इसको कहीं न कहीं हमें जो साशन प्राशन के अंदर यह जो मनुवादी विचारधारा है उसको परास्त करके मानवत अबादी विचारधारा संथा मुलक समाज की इस्तापना को आगे बढ़ाना है यही हमारा वहचारिक परिपेक्ष होना चाहिए और साथी हो मैंने थोड़ा ज्यादा टाइम दे लिया क्योंकि अधि तब दद शाथी पोँशे नहीं थे लेकिर मुझे लगता है कि यह भी इंट्रोड्रिक्शन थोड़ा सा जरूरी था दन्यवाज जाए